नमस्कार, RAMRAJI inter college narayanpur pritampur Hirapur ambedkar nagar के वर्चुअल क्लास में आपका स्वागत है। मैं हूं रिंकू यादव। आज इस वीडियो में हम पढ़ाएंगे क्लास सेवन्थ का मैथ। इससे पिछले वीडियो में हमने एक्सरसाइज सिक्स हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है, ठीक है। अब इसमें हमें चैप्टर नंबर, हमें लेसन सेवन्थ शुरू करना है। सेवन्थ है सर्वांग समता। इस चैप्टर का नाम है सर्वांग समता, ठीक है। इस चैप्टर की एक्सरसाइज को पढ़ने से पहले हमें सर्वांग समता के बारे में पढ़ना होगा कि सर्वांग समता किसे कहते हैं, ठीक है। और इस क्लास सेवन्थ के मैथ में जो सर्वांग समता है वो सिर्फ लंबाई बेसिस पे या त्रिभुज की तीनों फ्रंट, तीनों फलक से ही त्रिभुज के रेखा के, ठीक है, आकृतियों से ही हमें सर्वांगसम क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सर्वांगसमता क्या है, देखिए सर्वांगसम क्या है मैं बता दूं। देखिए सर्वांगसमता है कि आ, आ, हमने पिछले आ, क्लास सिक्स में सममित पढ़ाया था, सममित, सममित पढ़ाया था। आप उसी से थोड़ा सा अगर केयर करेंगे तो आपको ये सर्वांगसमता, सर्वांगसम आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उससे थोड़ा सा केयर कीजिए, वहाँ से थोड़ा सा ध्यान दीजिए तो ये समझ में आ जाएगा। क्या है कि जो सर्वांगसम होता है, सर्वांगसम मीन्स हम यहाँ देख लेते हैं, ठीक है, यहाँ सर्वांगसम मीन्स हम देख लेते हैं कि सर्वांगसम मीन्स जो होता है, सर्वांगसम, सर्वांग सॉरी सर्वांगसम, सर्वांगसम मीन्स जो होता है वो होता है, यहाँ हम समझ लेते हैं प्रतिलीप से, प्रतिलिप से, ठीक। अब प्रतिलिप जानते हुए एक दूसरे की कॉपी। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि जब कोई, और हमने सममित में क्या परिभाषा दिया था कि एक आकृति दूसरे आकृति को क्या कर ले, पूरा पूरा ढक ले, वही क्या है। यदि किसी आकृति को हम ऐसी जगह से फोल्ड करें, परिमित में हमने क्या बताया था, सममित में, सममिति में हमने बताया था कि कोई आकृति ऐसी जिसे हम क्या करें, ऐसी जगह से फोल्ड करें, ठीक है, फोल्ड करें कि जो कि एक आकृति उसको क्या है, दूसरे आकृति को पूरा पूरा क्या कर ले, ढक ले, ठीक है, वह क्या होता है, सममित होती है। लेकिन हमें यहाँ सर्वांगसम की परिभाषा देना है, तो हम क्या करेंगे कि यह आक-, जब कोई आकृति, ठीक है, एक दूसरे की सेम प्रतिलिपि बने और लंबाई क्या हो, जिसका आ-, एक ही आकार और माप क्या हो, एक ही हो, तो ऐसे वस्तु क्या कहलाते हैं, तो ऐसे वस्तु कहलाएंगे सर्वांगसम, ठीक है। ऐसे क्या कराएंगे, सर्वांग सम कहलाएंगे, ठीक है। एक ही माप की हो और एक ही आकृति की, एक जैसी ही आकृति की हो, तो ऐसे क्या कहलाएंगे, ऐसे जो वस्तुएं होती हैं एक दूसरे के सर्वांगसम कहलाती हैं, ठीक है। और यही एक दूसरे के सर्वांगसम और सर्वांगसम वस्तुएं हमने जैसा कि पहले बताया प्रतिलिपि का वर्णन किया है, ठीक है, और यही दो वस्तुओं की तुलना करना ही सर्वांगसमता कहलाता है। या एक व, दो वस्तुएं एक दूसरे के एक ही आकार और एक ही माप की हों तो ये ऐसी वस्तुओं की इस गुण को क्या कहा जाएगा कि यह वस्तु एक दूसरे के क्या है, सर्वांगसम है, और इस गुण को सर्वांगसमता कहता कहा जाता है, ठीक है। समझ में आया? अब जो हमारे द्वारा जो परिभाषा दिया गया है उसको आप बड़े केयर से सुन करके उसकी परिभाषा आप लिख सकते हो, ठीक है। हमने क्या बताया कि एक ही वस्तु एक ही आकार और एक ही माप की हो, माप की हो तो ऐसी आकृति एक दूसरे के सर्वांगसम है और वस्तु के इस गुण को सर्वांगसमता कहा जाता है। हमने कि जैसे कि यहाँ पर हमने बताया है क्या कि प्रतिलिपि होती हैं, यानी सर्वांगसम वस्तुएं एक दूसरे के क्या होती हैं, प्रतिलिपि होती हैं, हूबहू होती हैं, यानी जैसी एक आकृति होती है उसी आकृति की होती हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यदि ले लें हम, देखिए ब्लेड हम ले लेते हैं, क्या ब्लेड, जो शेविंग ब्लेड आती है आकृति में आप देख रहे होंगे, ये ब्लेड हो सकता है, ठीक है। आपके जो, अ, जो हाथ है, दोनों हथेली हैं, वह एक दूसरे के संभवतः, हम मैं कह रहा हूँ कि आप प्राकृतिक से कोई दिक्कत ना हो तो वो क्या होगा, नाइन्टी नाइन परसेंट क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। ठीक है, टिकट, आप टिकट को ले सकते हैं, जैसे रेलवे का टिकट होता है, रेलवे का टिकट आप जब देखेंगे तो एक दूसरे के क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। ठीक है, सेम आकृति की हों, सेम लंबाई की हों। ठीक है, आपकी कुछ बुकें भी सर्वांगसम होती हैं। ठीक है, बेल्ट की सीटें कुछ सर्वांगसम होती हैं, टॉयज कुछ सर्वांगसम हो सकते हैं, एक दूसरे के प्रतिलिपि हो सकते हैं आकार एवं। तो ऐसे दैनिक जीवन में बहुत से एग्जाम्पल हैं कि जो एक दूसरे क्या होते हैं, सर्वांगसम होते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। देखिए सर्वांगसम की जो मान लीजिए कोई तल है तो वो सर्वांगसम कम होगा, कब होगा, आप देख रहे होंगे ये दो आकृतियाँ हैं। ठीक है, ये दो आकृतियाँ हैं, इन आकृतियों कोई तल है और यह आकृति एक दूसरे आकृति को एकदम सेम हो, क्या एकदम सेम हो, एक ही आकार की हो और एक ही माप के हो परिभाषा के अनुसार, तो क्या होगा, ये एक एक दूसरे के क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये तल की बात हो रही है। ठीक है, ये तल की बात हो रही है। और सर्वांगसमता के जो हम किससे सर्वांगसम को हम कैसे सर्वांगसमता को हम कैसे प्रदर्शित करते हैं, तो आप जानते ही हैं सर्वांगसमता को हम इस टाइप से ऐसे दो रेखा नीचे खींचेंगे, एक ऐसे कर देंगे। ठीक है, ये क्या है, सर्वांगसमता को ऐसे इसी चिन्ह द्वारा हम क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं।
जैसे दूसरे घर खा तो खा लेते
ठीक है, इस तरह हम प्रदर्शित करते हैं। हो सकता है आपको ये आ गया होगा समझ में।
पापा भी पढ़ावत।
ठीक है, चलिए अब इसके बाद रेखा खंडों का सर्वांग समता दूसरा नंबर है, क्या है, रेखा खंडों की सर्वांग समता, यानी रेखा खंडों की सर्वांग समता। रेखा खंड की सर्वांग समता क्या होती है मैं बता दूं। मान लीजिए कोई आप ऐसी रेखा खींचे हैं ए बी, ठीक है, तो इसकी सर्वांग समता वाले हम क्या करेंगे, मान लेते हैं कोई बी और सी रेखा खींचते हैं, सी और डी खींच देते हैं ऐसे, सेम इसी आकृति की हो ये, चाहे जहाँ भी हो, तो यह क्या होगा, हम लिख क्या ऐसे लिख, एक दूसरे के क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। ठीक है, एक दूसरे के क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। ठीक है, तो लिखेंगे कैसे, हम लिख देंगे ऐसे कि देखिए ए बी ऐसे दो पाई खींचेंगे, एक ऐसे कर देंगे, ये क्या किसके, सी सॉरी सी डी के, किसके, सी डी के। ये तो हम इसका पढ़ेंगे क्या, ठीक है, पढ़ेंगे ऐसे पढ़ेंगे ऐसे, क्या ए बी ऐसे दो पाई पढ़ेंगे ऐसे, ए बी सर्वांगसम है किसके, सी डी के। ए बी सर्वांगसम है किसके, सी डी के, या सी डी सर्वांगसम है किसके, ए बी के। ठीक है, इस तरह से आप ये रेखाखंड का क्या हो गया, रेखाखंड की सर्वांगसमता हो गई। ठीक है, अब ये रेखाखंड का हो गया। अब लंबाई चाहे जो भी हो, लंबाई से इसमें कोई मतलब नहीं है, बस एक दूसरे के क्या हो, सर्वांगसम होना चाहिए। ठीक है, चलिए रेखाखंड हो गया। उसके बाद देखते हैं, ये टॉपिक आप नोट कर लेना, यदि दो रेखाखंडों की लंबाई समान हो तो सर्वांगसम होंगे, यदि दो रेखाखंड सर्वांगसम हो तो उनकी लंबाई क्या होंगी, समान होगी, जैसे हमने कि पहले ही बताया है। ठीक है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। अब देखिए कोण, ठीक है, देखिए अब हम क्या करेंगे, हमें तीसरा नंबर है कोणों की सर्वांग क्षमता। क्या है, कोणों की सर्वांग क्षमता हमें पढ़ना। देखिए कोई भी हो, यदि कोणों की पढ़ना है तो क्या करेंगे हम, ठीक है, देखिए कोई कोण ऐसे लिया गया है चालीस अंश, चालीस अंश, सिर्फ क्या है रेखाखंड क्या है बड़े बड़े, थोड़ा सा रेखाखंड क्या है, थोड़ा सी रेखाखंड की लंबाई क्या है बढ़ा दिया गया है, लेकिन सर्वांगसम तभी होंगे जब रेखाखंड की क्या होगी लंबाई बराबर। ये क्या है, ये लंबाई देखिए आधार क्या है संभवतः बराबर है, जब बराबर है तो इस पर देखिए तीन चार क्या बने हैं, एक ही अंश के कोण बने, चालीस अंश के कोण बने हैं। ठीक है, तो ऐसी आकृतियां क्या होंगी, एक दूसरे के सर्वांगसम होगी। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।